भोला राम की शादी कहानी को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सीतापुर में भोला राम नाम का एक सीधा साधा आदमी रहा करता था। उसे अपने पिता की ओर से संपत्ति अवश्य प्राप्त हुई थी, फिर भी वह मेहनत करके अपना पेट पालता था। गांव के कई लोग उसके साथ अपनी कन्या को ब्याहने के लिए तैयार थे। ऐसे में एक दिन पड़ोस के गांव से रुद्रप्रसाद नाम का एक दगाबाज आदमी वहां आ पहुंचा। उसके साथ एक काली कलूटी बदसूरत लड़की थी। वह दुष्ट गांव के लोगों को समझाने लगा, भाइयों, यह मेरी लड़की है। इधर दो महीने पहले यह भोला राम हमारे गांव आया था, तब उसने मेरी बिटिया के साथ शादी की। आज तक मैं इंतज़ार करता रहा कि एक दिन भोला राम आएगा और अपनी बीवी को ले जाएगा, मगर ये महाशय आया ही नहीं। लाचार होकर आज मैं अपनी लड़की को इसे सौंपने आया हूँ। मुझे शक है कि भोला राम कहीं मेरी बेटी के प्रति अन्याय तो नहीं करेगा। मैं आप लोगों से मदद मांगने के लिए आया हूँ, आप लोग ही इसे कुछ कहिएगा। गांव वालों को रुद्रप्रसाद की बातें कुछ अजीब सी लगी। फिर भी तमाशा देखने इरादे से कुछ लोग रुद्रप्रसाद के साथ भोला के घर पहुंचे। भोला राम ने साफ कह दिया कि उसने कभी रुद्रप्रसाद की लड़की की सूरत तक नहीं देखी है, शादी की तो बात ही और। इस पर रुद्रप्रसाद ने धमकी दी, देखो, भोला बनने के कोशिश मत करो, मैं कोई ऐसा वैसा आदमी नहीं हूँ, अपने गांव के गवाह पेश कर सकता हूँ। भोला राम गांव के मुखिया के पास गया और इस बला से बचने का अनुरोध किया। मुखिया जानता था कि भोला राम सचमुच भोला है। वह सोचने लगा कि भोला को इस मुसीबत से कैसे बचाया जाए। दूसरे दिन गांव में लक्ष्मी प्रसाद नाम का एक और आदमी आया। उसके साथ एक सुंदर युवती थी। उसने गांव वालों को बताया कि चार महीने पहले भोला उनके गांव आया था, तब उसने इस युवती के साथ शादी कर ली है। भोला राम ने सिर पीटकर हो हल्ला मचाया और कहा, खुदा की कसम, इस लड़की से मैंने शादी नहीं की है। अब लक्ष्मी प्रसाद गांव के मुखिया के पास शिकायत लेकर गया। उस समय रुद्रप्रसाद वहीं पर बैठा था। मुखिया ने दोनों की बातें गौर से सुन ली और फिर कहा, तुम दोनों की बातें सुनकर लगता है भोला राम ने पहले लक्ष्मी प्रसाद की लड़की से शादी कर ली।
वह अमीर बाप की रूप संपन्न कन्या है। अगर भोलाराम ने उसके साथ शादी की है तो वह दोबारा दूसरे गांव में जाकर रुद्रप्रसाद की इस लड़की से शादी नहीं करेगा। इसलिए यह स्पष्ट है कि तुम दोनों में से कोई एक झूठ बोल रहा है। रुद्रप्रसाद ने कहा, अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो अभी अपने गांव से गवाह ले आता हूँ। लक्ष्मी प्रसाद ने भी गवाह हाजिर करने की बात कही। इस बात को लेकर दोनों के बीच काफ़ी वाद विवाद हुआ। उसी समय वहाँ पर एक कसाई आ पहुँचा। उसने रुद्रप्रसाद की लड़की की ओर लाल पीली आंखें करके कहा, अरे नादान, तुम यहाँ पहुँच गए हो? क्या तुम्हें पहले यह मालूम न था कि कसाई के साथ शादी करने पर उसके घर में मरे जानवरों की खाल उधेड़नी ही पड़ेगी? शादी करने से पहले तुम्हें इस बात पर सोच लेना चाहिए था। शादी के बाद तुम घर से भाग जाओगी तो मैं तुम्हारी खाल नहीं उधेड़ दूंगा। चल मेरे साथ कि मार दूं एक लात। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। मुखिया ने पूछा, तो क्या इस लड़की के साथ तुम्हारी शादी हुई है? जी हाँ, यह मेरी बीवी है। हमारी शादी के गवाहों को मैं ले आया हूँ अपने साथ। वे उधर गली में खड़े हैं। आप इजाज़त दे दे तो मैं उन्हें बुला लाऊं? कसाई ने पूछा। मुखिया ने गवाहों को बुला लिया। सबने एक स्वर में कहा कि कसाई ने रुद्रप्रसाद की बेटी से शादी कर ली है। मुखिया ने अपना फैसला सुनाया, अब और गवाहों की ज़रूरत नहीं है। रुद्रप्रसाद की लड़की भोलाराम की बीवी नहीं है। ये सब झूठ बोल रहे हैं। मैं हरगिज़ कसाई के साथ नहीं जाऊंगी, बदसूरत लड़की ने साफ साफ कह दिया। तुम्हारे पिता रुद्रप्रसाद ने इस कसाई के साथ तुम्हारी शादी कराई है, इसके लिए ये सभी लोग गवाह हैं। तुम्हें अपने पति के घर जाना ही पड़ेगा, मुखिया ने अंतिम फैसला सुनाया। यह सुनकर बदसूरत लड़की की आंखों में आंसू भर आए। उसने मुखिया को निवेदन किया, साहब, रुद्रप्रसाद मेरे पिता नहीं, मामा है। भोला राम को अबोध समझकर उस पर अपना अधिकार चलाने के लिए यह तिकड़म रचा गया है। भोला राम के साथ कभी मेरी शादी नहीं हुई, मैं सच बता रही हूँ। मेहरबानी करके मुझे कसाई के साथ ना सौंपिएगा। मुखिया ने कहा, बस अब तो समस्या हल हो गई। अब भोला राम लक्ष्मी प्रसाद की पुत्री के साथ अपनी गृहस्थी चला सकता है। हुजूर, सच कहता हूँ, मैंने इस युवती के साथ भी कभी शादी नहीं की है, भोला राम ने नम्र निवेदन किया। लक्ष्मी प्रसाद ने कहा, अच्छा भाई, तुम्हारी बात मान लेते हैं, लेकिन अब यह बताओ कि मेरी इस कन्या के साथ शादी करने के लिए तुम तैयार हो या इसमें तुम्हें कुछ आपत्ति है?
मुझे तो यह सब कुछ अजूबा लगता है। समझ में नहीं आता कि यह सब आश्चर्यजनक क्यों हो रहा है, अचरज प्रकट करते हुए भोलाराम ने कहा। अब लक्ष्मी प्रसाद ने सबको वस्तुस्थिति से परिचित करवाया। अपनी पुत्री के लिए मैं एक सुयोग्य वर ढूंढ रहा था। मुझे डर है कि मेरी इस भोली भाली लड़की को विवाह करके बाद कोई धोखा दे सकता है। इस हालत में मुझे भोलाराम के बारे में खबर मिली। मैंने उसकी परीक्षा करनी चाहिए। अचानक मुझे रुद्रप्रसाद की योजना का समाचार उसके एक गांव वालों ने दिया। रुद्रप्रसाद की योजना को विफल बनाने के लिए मैंने इस कसाई की मदद ली। समझ गए सब? इसके कसाईपन का परिणाम चलो अच्छा ही निकला। अच्छा, अब यह बताओ, भोलाराम के बारे में आपकी क्या राय है? मुखिया ने पूछा। लक्ष्मी प्रसाद ने उत्तर में कहा, मुझे लगता है भोलाराम अबोध हो सकता है, पर जो कुछ हुआ उसमें यह सिद्ध हुआ कि झूठे आरोप से डरकर दूसरों के सामने आत्मसमर्पण करने वाला नहीं है। भोलाराम की जगह कोई और होता तो मेरे एक लाख रुपयों के मोह में आकर मेरी खूबसूरत लड़की से शादी की बात फौरन मान लेता। मेरे विचार में भोलाराम बड़ा नेक और ईमानदार है। इससे तुम्हारा भला क्या लाभ होगा? मुखिया ने पूछा। देखिए, हमारे समाज के दगाबाजों से भोलाराम को बचाने के लिए मुझ जैसे व्यक्ति की बहुत आवश्यकता है। अगर यह मेरी लड़की से शादी करेगा तो मैं इसका सहारा बनकर रहूँगा। अपने मन की बात मैंने आप सब लोगों के सामने रखी। अब मैं भोलाराम का विचार जानना चाहता हूँ। लक्ष्मी प्रसाद ने अपने दिल को खोल दिया। भोलाराम लक्ष्मी प्रसाद के प्रस्ताव को कैसे अस्वीकार कर सकता था? बड़ी खुशी से भोलाराम ने लक्ष्मी प्रसाद का दामाद बनना मंजूर किया। भोलाराम का पारिवारिक जीवन बड़ा सुखमय बना।